दोस्तों चेवी की पॉपलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में गायतर सिंगानिया का करदार उतार कर मशूर होने वाली अबनेत्री हैं कांचे सिंग जिनोंने शो में अपने क्यूटनिस और खुबसूरती से हर किसी को अपना दिवाना बना दिया जिसके चलते आज ये ला रोहन महरा इनके क्रश तो हैं पर पहले नहीं जी हां वो अभी इनके क्रश बने हैं इनके पहले क्रश तो बॉलिवुड के हैंसम अक्टर हैं जिने पहली ही नजर में देखी उन्हें अपना दिल दे बैठी थी खिरकर कौन से हैं वो बॉलिवुड आक्टर जो बने थे रो गुदिस्ट कपल है जुनके बारे में बात करते हुए कांची सिंग ये तक कह चुखी है कि जब कांची नेनी सेट पर पहली बार देखा था दो देखते ही इने अपना दिल दे बैठी लेकिन अगर बात करें कांचे सिंग के सबसे पहले क्रश के बारे में तो बता दें वो कोई और नहीं बलकि बॉल वुड के अबनेता टाइगर शॉफ हैं जी हां वोर और बागी जैसी एक से बढ़कर एक फिल्म में देने वाले अपनेता टाइगर शॉफ टीवी इंडस्ट्री की क्यूडिस्ट आक्ट्रस कांचे सिंग के दिल पर राज करते हैं जिने कांचे सिंग अपना पहला क्रश बताती हैं जिसका खुलासा कांचे सिंग ने इने अपना पहला क्रश मान चुकी थी उनकी क्यूट सी स्माइल उनकी दमदार आक्टिंग और डांसिंग स्कल्स और मस्किलर बॉड़ी ने इनका दीवाना बना गई जिसके बाद टाइगर शॉफ इनके जिन्दगी का एक एहम हैसा बन गये थे जिनकी हर एक फिल्म को ये परदे पर आते हीं ये खुद तो उसे पहले दिन देखी लेती हैं साथ ही अपने आसपास वाले लोगों से भी उनके इस फिल्म को देखने के लिए काफी जादा रिक्वेस्ट करती थी जिससे सुनकर सभी काफी हैरान रहे गए क्योंकि ये तो सच में काफी जादा दीवा मौका मिल जाए पर अफसोस इनकी ये सारी अफर्ट्स और ख्वाब धरे के धरे रहे गए इसके बावजूद इनोंने आज भी उमीद नहीं छोड़ी है और आज भी कोशिश करती है कि इने एक बार टाइगर शॉफ से मिलने का मौका मिल जाए तो दोस्तों कि आप भी इन बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथे टीवी जगत से जुड़ी ऐसे इंटरस्टिंग खबरों को जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें